Hello my dear friends, welcome to my channel English Wala. Friends, English Wala आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म होने वाला है जहां आपको ज़ीरो लेवल से लेके एडवांस लेवल तक इंग्लिश सीखने के लिए मिलेगी। अगर आप भी चाहते हैं इंग्लिश लिखना, इंग्लिश बोलना और इंग्लिश पढ़ना, तो इंग्लिश वाला चैनल को कर लीजिए फटाफट से सब्सक्राइब। ठीक है, चलते हैं आज की क्लास की तरफ। आज की क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और इम्पोर्टेंट के साथ साथ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी होने वाली है। ठीक है, क्योंकि आज की जो हमारी क्लास है वो है ग्रीटिंग टाइमिंग को लेकर। ठीक है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों को टाइमिंग को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है। कौन से टाइमिंग को लेकर? Good morning, good afternoon and good evening, good night, इन सबको लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होती है कि कब हमें क्या यूज़ करना है। ठीक है, शाम के टाइम ज़्यादातर कंफ्यूज होता है कि अब हमें गुड आफ्टरनून बोलना चाहिए या गुड इवनिंग बोलना चाहिए। रात के टाइम गुड इवनिंग यूज़ करें या गुड नाइट यूज़ करें। Early in the morning like दो बजे के आसपास, तीन बजे गुड नाइट यूज़ करें या गुड मॉर्निंग यूज़ करें। फ्रेंड्स वेल, बहुत ही सिंपल वे में मैं आपको इस वीडियो के थ्रू आपकी इन सारी ही कंफ्यूजन को दूर करने वाली हूँ। ठीक है, तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अपनी इस टाइमिंग की कंफ्यूजन को दूर करें। ठीक है, देखिए ये मैंने एक छोटा सा टेबल चार्ट रेडी किया है आपकी इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए। आई होप आप इस टेबल के जरिए समझ सकते हैं कि आपको कब क्या यूज करना है। और अगर एक बार आपने ये टेबल चार्ट समझ ली ना, तो आप कभी भी लाइफ टाइम में कभी भी टाइमिंग को लेकर कंफ्यूज नहीं होने वाले हैं। ठीक है, देखिए टाइमिंग तो आप सभी को पता है। सबसे पहले क्या होता है? डॉन, जो कि सनराइज, सूर्य, सूर्य उदय का समय होता है। ठीक है, सूर्य उदय का समय जिसे डॉन टाइम बोलते हैं, सनराइज टाइम। सेकेंड टाइम क्या होता है हमारा? Noon time, twelve o'clock, middle of the day, जो कि दोपहर के दिन के बारह बजे का टाइम होता है। क्लियर। नेक्स्ट होता है डस्क, सनसेट टाइम, जो सूर्यास्त का टाइम होता है। सूर्यास्त क्या होता है फ्रेंड्स? जब हमारा सूर्य क्या होता है, छिप रहा होता है, उसे बोलते हैं सनसेट टाइम। ठीक है, सूर्यास्त का टाइम। एंड लास्ट होता है हमारा midnight, middle of the night, जो कि हमारी रात का, मध्य रात्रि का टाइम होता है। ठीक है, ट्वेल्व ओ क्लॉक, रात के बारह बजे का टाइम होता है। ठीक है, देखिए ये जो हमारा डॉन टाइम होता है, सनराइज टाइम, जब हमारा सूर्यास्त होगा तो हमें क्या यूज करना होगा? गुड मॉर्निंग। और ये गुड मॉर्निंग हमारा कब तक चलने वाला है? ये गुड मॉर्निंग चलेगा हमारा ट्वेल्व ओ क्लॉक, दोपहर के बारह बजे तक हमें क्या यूज करना होगा? गुड मॉर्निंग यूज करना होगा। क्लियर। ये तो सभी को पता है कि सुबह के टाइम में गुड मॉर्निंग बोला जाता है, लेकिन वो कब तक बोला जाता है, उसका लास्ट टाइम कब होता है? उसका लास्ट टाइम होता है दोपहर के ट्वेल्व ओ क्लॉक, दोपहर के बारह बजे तक हमारा गुड मॉर्निंग होता है। क्लियर? नेक्स्ट जैसे ही आपके बारह बजेंगे आपका क्या टाइम स्टार्ट होगा? good afternoon का टाइम। ठीक है, क्लियर? good afternoon का टाइम आपका स्टार्ट होगा और वो गुड आफ्टरनून का टाइम फ्रेंड्स आपका कब तक चलने वाला है? सनसेट टाइम तक, सूर्यास्त के समय तक। यानी कि जब तक आपका सूर्य नहीं छिपेगा तब तक आपको क्या यूज करना होगा? Good afternoon. और जैसे ही आपका सूर्य अस्त हो जाएगा, सूर्य छिप जाएगा, तो आपका क्या स्टार्ट होगा? गुड इवनिंग स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर? good afternoon और गुड इवनिंग में आपकी कंफ्यूजन दूर हुई कि गुड आफ्टरनून आपको कब तक यूज करना होगा? जब तक आपका सूर्यास्त नहीं होता है। और जैसे ही आपका सनसेट हो जाएगा आपका गुड इवनिंग स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए गुड इवनिंग के साथ ही मैंने एक और वर्ड यूज किया है जिसे आप सभी लोग जानते हैं, गुड नाइट। अब ये हमें कब यूज करना होगा? फ्रेंड्स देखिए, आपको सनसेट के बाद क्या यूज करना होगा? गुड इवनिंग। जब आप किसी से मिलेंगे तो आप क्या बोलेंगे? गुड इवनिंग, ठीक है। लेकिन जब आप उसको बाय बोलेंगे, कब तक के लिए? अब आपने उसे बाय बोला है इवनिंग में और अब आप उसको नेक्स्ट डे से पहले नहीं मिलने वाले हैं, तो आप बाय की जगह पर क्या यूज करेंगे? गुड नाइट का यूज करेंगे। क्लियर हुआ कि आपको गुड नाइट कब यूज करना है? आप गुड इवनिंग में किसी से मिलेंगे शाम के टाइम तो आप गुड इवनिंग का यूज करेंगे। अगर आपको उसको बाय बोलनी है, और बाय अब आप क्यों बोल रहे हो? क्योंकि अब आप उसको नेक्स्ट डे से पहले नहीं मिलने वाले हैं, तो उस बाय की जगह आप क्या बोल रहे हैं? गुड नाइट बोल रहे हैं। और फ्रेंड्स आपका ये गुड नाइट कब तक चलेगा? मिड नाइट ट्वेल्व ओ क्लॉक तक, रात के बारह बजे तक आपका क्या चलेगा? गुड नाइट चलेगा। जैसे ही आपके रात के बारह बजेंगे आपका क्या स्टार्ट हो जाएगा? गुड मॉर्निंग स्टार्ट हो जाएगा। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं ना कि अभी तो दो बजे हैं, तीन बजे हैं, रात हो रही है तो हमें गुड नाइट ही यूज करना होगा। नहीं फ्रेंड्स, दो बारह बजे के बाद, आफ्टर ट्वेल्व ओ क्लॉक के बाद आपका गुड मॉर्निंग स्टार्ट हो जाता है। और ये जो आपका गुड मॉर्निंग होता है ये काफ़ी लॉन्ग टाइम तक के लिए होता है, ठीक है, क्योंकि आपका good morning mid night twelve o'clock से लेकर आफ्टरनून में ट्वेल्व ओ क्लॉक तक, नून ट्वेल्व ओ क्लॉक तक चलता है। क्लियर? तो फ्रेंड्स आपको गुड इवनिंग और गुड नाइट में कंफ्यूजन दूर हुआ कि आप गुड इवनिंग में जब भी किसी से लास्ट टाइम मिलेंगे, यानी कि आप उसको नेक्स्ट डे से पहले नहीं मिलने वाले हैं, तो आपको क्या यूज करना होगा? गुड नाइट यूज करना होगा। इसी तरह फ्रेंड्स अगर आप किसी से गुड मॉर्निंग में मिलते हैं, सुबह के टाइम मिलते हैं और अब आप उसको लास्ट टाइम मिल रहे हैं, नेक्स्ट डे से पहले अब आप उसको दोबारा नहीं मिलने वाले हैं, तो आप क्या यूज करेंगे? ये क्वेश्चन आपके लिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि गुड मॉर्निंग के बाद आप बाय की जगह पर क्या यूज करेंगे। ठीक है, I hope आपकी ये टाइमिंग कंफ्यूजन दूर हुई होगी। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, thank you, take care, watching for my video.